लंका निशिचर निकर निवासा, यहां कहां सज्जन कर बासा। हनुमान जी जब लंका पहुंचते हैं और विभीषण के द्वार पर खड़े होते हैं तो वहीं से अपने साथ में एक तर्क चलने लगता है उनके कि यहाँ कोई सज्जन व्यक्ति जो राम का उपासक हो कैसे मिल सकता है। किंतु वहीं उनकी मुलाकात विभीषण से होती है और वहीं से आगे के मार्ग प्रशस्त होते चले जाते हैं। हम भी अपने इस जीवन में कई बार ऐसे संशय के साथ खड़े होते हैं कि कौन मिलेगा, कहाँ से मिलेगा। हम इस ऑर्गेनाइजेशन में आ चुके हैं, व्यापार के इस नए क्षेत्र में अपने कामकाज की शुरुआत कर चुके हैं। कौन संभालने वाला मिलेगा, कौन समझाने वाला मिलेगा। पूर्ववत अनुभव के साथ प्रत्येक व्यक्ति अपने जीवन को देखे तो ऐसे लोग साथ में खड़े हुए मिलते हैं और उन्हीं लोगों के माध्यम से ये जीवन की यात्रा आगे बढ़ने लगती है। जहां भीतर के तर्क के साथ में संशय हो और उसी समय कोई व्यक्ति आकर मुलाकात करे, चर्चा करे और वहीं से मार्ग बदलता चला जाए, तो ये स्पष्ट तौर पर समझ लेना चाहिए कि ये एक भाग्य का संकेत है जो आगे के मार्ग को प्रशस्त कर रहा है, अवरुद्ध नहीं कर रहा। और इसी श्रद्धा के साथ में, इसी आस्था के साथ में पुनः गतिमान होते चले जाना और अपने मार्ग को देखते चले जाना, ये एक स्पष्टता है। कहीं पर भी हो हम, किसी भी क्षेत्र विशेष के साथ में हो हम, हमारी प्रकृति जैसी है वैसे लोग हमसे कहीं न कहीं जुड़ते चले जाते हैं। इसी वजह से जो मित्रता के संबंध होते हैं वो मन के भीतर के विचारों के साथ बहुत गहराई से जुड़े होते हैं और 25 से 30 लोगों के समूह के अंदर 2 से 3 लोग ऐसे जुड़ जाते हैं जो हमेशा आजीवन हमारे साथ में चलते रहते हैं और उनके साथ संबंधों का एक मानक मित्रता के साथ जुड़ा रहता है। ये स्थितियां स्पष्ट तौर पर यहाँ सम्मुख इंगित होती चली जाती है। यही जीवन का आधार है। इसी वजह से जहाँ संशय में हो हम, जहाँ भय में हो हम, एक बार राम नाम के सुमिरन के साथ में अपने जीवन को लेकर चला जाए और ये कहा जाए कि हम समाधान खोजने की ओर प्रवर्तमान हैं, हम उस समाधान की ओर बढ़ना चाहते हैं जहां से हम सुलझने की ओर जाएंगे। कई बार ऐसे निर्णय सामने होते हैं जहां से कोई भी व्यक्ति सहयोग में नहीं होता। एकांत में जब हम इस नाम के सुमिरन के साथ जीवन को लेकर चलते हैं और फिर एक बार निर्मल मन के साथ स्वयं से ये चर्चा करते हैं कि अब किस ओर जाना चाहिए, ये भौतिकता की अनदिखाई की तरफ हमको स्थितियां लेकर जा रही है या फिर सफलता के चरमोत्कर्ष की ओर ये स्थितियां लेकर जा सकती हैं। ये स्पष्टता जब भी एक बार मन के भीतर अंकित होती चली जाती है तो दुविधाओं के सिरे हटने वाले होते हैं। ये एक स्पष्टता है जो यहाँ सुंदरकांड से हमारे जीवन के भीतर भी प्रतिध्वनित हो सकती है। जब चर्चा हनुमंत उपासना के साथ में ही चली है तो आप ये देखिए कि जब भी साढ़े साती और ढैया का क्रम चल रहा हो तो विशेष तौर पर हनुमंत उपासना का बल व्यक्ति के साथ में निरंतर जुड़ा रहता है। जब भी हम संघर्षों के साथ में हो और संघर्षों में सकारात्मकता जुड़ते चले जाए तो फिर हम अटकते नहीं हैं, भटकते नहीं हैं। मालूम है कि 10 से 12 घंटे के सफ़र को तय करना होगा उस मंजिल पर पहुंचने से पहले। यदि हम पहले ही घंटे में थक गए और हार मान ली तो पुनः घर की ओर लौट सकते हैं, किंतु यदि वहीं से बारंबार ये कहते रहे कि हम अब अविरल गति के साथ में चलने वाले होंगे, ये मार्ग कभी 50% तक पहुंचेगा, ये मार्ग कभी 8 घंटे और 9 घंटे तक पहुंचेगा और वहां से मंजिल नजर आने लगेगी। ये यात्रा है, ये मार्ग है और इसी के साथ में नाम का सुमिरन है और वहीं हनुमंत उपासना का आधार जब भी ऐसे क्रम में जीवन में जुड़ जाता है तो वहां से फिर दुविधाएं घर करने वाली नहीं होती। आप एक बार ये देखिएगा कि जब भी नाव की कील की बात की जाती है या फिर घोड़े की नाल की बात की जाती है तो आप ये पाएंगे कि अनगिनत जो टाप है वो सहन करती है घोड़े की जो नाल, और साथ ही साथ में नाव की कील भी अनगिनत थपेड़े सहन करने वाली होती है उन सारी ही लहरों के, और उसके बाद जो संघर्ष के बाद में आप उस धातु को ग्रहण करते हैं, कहीं ना कहीं अपने भीतर संघर्षों की ताकत को ग्रहण करने वाले होते हैं। यही सारे ही आधार यहां पर जो शनिदेव की साढ़े साती और डैया के साथ में जुड़ते हैं, उपासना के माध्यम से, आराधना के माध्यम से या इस धातु के माध्यम से, वो जीवन को परिवर्तित करने वाले होते हैं। हनुमान बाहुक, संकट मोचन हनुमान अष्टक, हनुमान चालीसा, सुंदरकांड का पाठ पूरे ही परिवार के साथ में करना और साथ ही साथ में राम नाम के सुमिरन को अपनाते हुए हनुमंत उपासना का आधार भी अपने जीवन के भीतर जोड़ते चले जाना, ये स्पष्टता के साथ में एक तरह से स्वयं को कहीं ना कहीं ढैया और साढ़े साती के मध्य अविरल गति देने का एक माध्यम है, जिसमें दशरथ कृत शनि स्तोत्रम की भी प्रमुखता है और साथ ही साथ में बजरंग बाण की भी प्रमुखता यहाँ पर बनी रहने वाली होती है। तो इसी वजह से आप इस क्रम के साथ में है तो निरंतर इन सारी उपासना पद्धतियों को अपनाना और इनमें निरंतरता रखना, कंसिस्टेंसी की अप्रोच के साथ में श्रद्धा भी रखना, ये अतीव आवश्यक रहता है और वहीं से व्यक्ति के मार्ग प्रशस्त होते चले जाते हैं। ये एक चर्चा थी। इसके बाद हम आपके सम्मुख 20 जनवरी 2022 का dainik rashifal रखने का प्रयास कर रहे हैं। चंद्रमा की स्थितियां सिंह राशि में सुबह आठ बजकर तेईस मिनट के बाद से प्रवेश कर चुकी होंगी। साथ ही साथ में आश्लेषा उपरांत मघा नक्षत्र परिधियां रहेंगी। वहीं पर गुरुवार है, माघ मास कृष्ण पक्ष चल रहा है और वहीं हम शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में।
मन के भीतर जो भय बने हुए थे अब आप धीरे-धीरे उनसे मुक्त होते चले जा रहे हैं। यहाँ पर जो क्षमताएं हैं वो पूर्णतया आपको सहयोग देने वाली रहेंगी। ये ही वो समय अंतराल जहां नौकरी पेशा जीवन में लोगों का सहयोग आपको प्राप्त होने के साथ में जो आर्थिक लाभ की स्थितियां हैं वो भी स्पष्टता के साथ में नजर आ रही है। मेष राशि के जातकों को चाहिए कि जो भाग्य का सहयोग आपको प्राप्त हो रहा है उसको भी जीवन के भीतर बहुत अच्छे से अपनाकर आप चलते चले जाइएगा। यहाँ पर यह स्पष्टता भी अपने साथ आप जरूर रखें कि मानसिक सुख में जो वृद्धि आप प्राप्त करना चाह रहे थे वो भी यहाँ पर आपके साथ में बनी हुई है। लोगों के साथ में जुड़ना और फिर कामकाज को बढ़ाना, ये इस दिन के संकल्प शक्ति का एक प्रमुख माध्यम है आपके लिए। और वहीं वाणी अधिकार के साथ में आपको सहयोग दे रही है। व्यापारिक जीवन के अंदर जो कार्य लंबे समय से अटके हुए थे, सुबह सुबह आप उनको अपने हाथ में लीजिएगा और वहीं से अपनी स्थितियों को आप काफी हद तक सकारात्मकता में देखने वाले रहेंगे। ये स्पष्टता अपने साथ आप जरूर जोड़ने वाले रहें। वहीं वृषभ राशि, प्रथमतया जो बेसलेस फियर की अप्रोच कई बार कामकाज के साथ में निकल कर आती है कि यहां बढ़ तो गए अब क्या होगा, उन सारे ही भय के घेरों से आप धीरे-धीरे मुक्त होने वाली प्रवृत्तियों के साथ में अग्रसर हैं। फ्लेक्सिबिलिटी की अप्रोच अपने साथ में आप बहुत अच्छे से मेंटेन करके चलने वाले रहेंगे। ये ही वो समय अंतराल है जो आजीविका के नए माध्यम आपके लिए विकसित करवाने वाला हो सकता है। हालांकि अज्ञात भय है, किंतु फिर भी कुछ संकेत ऐसे आपके साथ में रहेंगे जिनके साथ बढ़ते हुए आप आगे के मार्ग को स्वयं के लिए प्रशस्त करने वाले हो सकते हैं। रचनात्मक क्षेत्र विशेष के साथ में जुड़े हुए महानुभावों को बड़े निर्णय लेने से यहाँ पर संभलना चाहिए। और साथ में ही आप ये भी देखिएगा कि इस समय में माता के स्वास्थ्य को लेकर सावधानी बरतें। भागदौड़ निकल कर आती है तो उसको भी स्वागत योग्य आधार के साथ में रखें और किसी भी एक निर्णय के साथ स्वयं को नहीं जोड़ें कि हम यहां से यहां बढ़कर इस तरह से पहुंचने वाले होंगे। ऐसी स्थितियों में आपको काफी हद तक स्वयं को गतिमान रखना चाहिए और किसी भी परिणाम की अपेक्षा के साथ आप जोड़ने से स्वयं को बचिएगा। ये एक निवेदन। बैंकिंग संबंधी कार्यों में रफ्तार पुनः आपको प्राप्त हो सकती है। शेयर मार्केट संबंधी क्षेत्र विशेष में भी इस समय को आप एक तरह से डेवलपमेंट भरा खुद के लिए कह सकते हैं। मिथुन राशि के जातकों के लिए जो जॉब की अप्रोच है उसके अंदर डिसिप्लिन की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा रहेगी। भाग्य का सहयोग यहाँ बना हुआ है और जैसे ही आप अनुशासित हुए, कोई भी मौका सामने आता है आप ही नजर आते हैं और जुड़ाव की सारी स्थितियां वहां से स्पष्ट होती चली जाती है। ये एक बेस आपके सामने यहाँ पर बना हुआ है। साथ में ही पराक्रम में यहाँ आपके लिए वृद्धि रहेगी। ये एक स्पष्टता अपने साथ आप बनाकर चलिएगा। मित्रों का सहयोग बहुत अच्छे से, यात्राओं से संबंधित कामकाज में भी आप स्वयं को गतिमान करने वाले हो सकते हैं।
यहाँ पर इस बात को खुद के साथ में जोड़ने की आवश्यकता कि व्यापारिक जीवन के अंदर कोई भी निर्णय लंबे समय से आपने रोक कर रखा हुआ था और अभी तक उस ओर आप नहीं बढ़ पाए हैं, ये निवेदन हम आपसे यहाँ स्पष्ट तौर पर करना चाहते हैं कि वहाँ पर भी आप अपने कदम ताल को आगे बढ़ा सकते हैं। IT field के साथ जुड़े हुए महानुभावों के लिए इस समय को सकारात्मक कहा जाएगा और साथ ही साथ में जो प्रशंसा योग्य शब्द आपको अपने कामकाज के साथ में मिलते हैं, किसी भी डिसाइसिव मीटिंग के साथ में मिलते हैं, आप किसी मीटिंग में सोच कर क्या जाते हैं और मिलता आपको क्या है और वहीं से आप अपनी जिम्मेदारियों का एक अलग अनुभव करने वाले होते हैं, वो एक पॉजिटिव अप्रोच यहाँ आपके साथ में जुड़ी रहने वाली रहेगी। वहीं यदि हम कर्क राशि की चर्चा करें तो प्रथमतया धनागमन की संभावनाएं व्यापारिक जीवन के अंदर यहां पर आपके साथ में बनी हुई है। साथ ही साथ में इसी समय अंतराल में आप पारिवारिक जनों का सहयोग बहुत अच्छे से प्राप्त करने वाले रहेंगे। भाग्य का भी सहयोग यहाँ पर बना हुआ। कर्क राशि के जातकों को चाहिए कि यहाँ आप मेटल संबंधी कामकाज में किसी भी निवेश की प्रक्रिया को अपनाकर बढ़ना चाहते हैं, उस लिहाजा भी गमन कर सकते हैं। यात्राओं से संबंधित क्षेत्र विशेष के अंदर इस दिवस की सकारात्मकता आपके साथ। ऋण संबंधी किसी भी बड़े निर्णय की ओर आप यदि बढ़ना चाह रहे थे तो उस लिहाजा भी ये समय विशेष आपके लिए सहयोग देने वाला। शेयर मार्केट हो या भूमि संबंधित निवेश की प्रक्रियाएं, यहाँ पर अपनी स्थितियों को आप एक नेक्स्ट फ्रेम की ओर लेकर जाने वाले हो सकते हैं। कर्क राशि के जातकों को चाहिए कि जहां से भी आपके लिए अवरोध निकलकर आने की संभावनाएं भावी भविष्य में नजर आती है, वहीं पर अपनी पैनी निगाह को स्थापित करके चलना आपके लिए बेहद जरूरी रहेगा। ये एक बात। और वहीं कर्क राशि के जातक यहां जो गृहस्थ के साथ में किसी भी बड़े निर्णय की ओर जाना चाहते हैं, संध्या समय अंतराल में ऐसी चर्चाओं को आगे बढ़ाया जा सकता है। वहीं सिंह राशि, चंद्रमा की स्थितियां यहां सिंह राशि स्थान में जब प्रवेश कर जाएंगी तो जो प्रमुख बात यहां निकल कर आती है वो है आत्मविश्वास। जो डगमगाहट आपके भीतर बनी हुई थी वहां जगमगाहट अब आपके भीतर है। साथ में ही गृहस्थ का सहयोग आपके साथ में बना हुआ, भाग्य की स्थितियां आपको एक अलग संप्रेषण देती चली जा रही है, उसमें भी कोई दुविधा के सिरे आपके सम्मुख अंकित नहीं है। यहाँ सिंह राशि के जातकों को चाहिए कि आप नौकरी पेशा जीवन में किसी भी इंटरव्यू की ओर जा रहे हैं, प्रिपरेशन के ऊपर बहुत ज़्यादा गौर कीजिएगा। कॉम्प्रोमाइज़ के अप्रोच को एक्सेप्ट करके चलना यहाँ बिल्कुल भी ठीक नहीं। अपनी रफ्तार के साथ में काबिज होकर आप बढ़ते चले जाइएगा। यही समय अंतराल में सिंह राशि के जातकों के लिए जो एक तरह से बिजनेस पार्टनरशिप में बड़े निर्णय लेने होते हैं वहां पर बढ़ा जा सकता है। सुबह सुबह के अंतराल में आलस्य की स्थितियों से आप पूर्णतया स्वयं को बचाकर चलने का प्रयास करते चले जाइएगा।
वहीं कन्या राशि, प्रथमतया नौकरी पेशा जीवन में छोटी छोटी बातों के साथ जो घबराहट निकल कर आती है उससे संभलने की आपको ज़रूरत रहेगी, ये एक निवेदन है। साथ ही साथ में यहाँ जो मानसिक सुख की स्थितियां हैं वो वृद्धि के सरोकार आपके सम्मुख लेकर आने वाली हो सकती है। यही वो समय अंतराल जहां विदेश संबंधी कार्यों के अंदर भी आपके लिए तीव्रता बनती चली जा रही है। यहाँ निवेदन आपसे करना चाहेंगे कि शत्रुओं के साथ में पैनी निगाह आप ज़रूर रखने वाले हों, जिससे कि आप ये ज्ञात कर पाएं कि किस तरह के षड्यंत्रकारी आधार कोई भी व्यक्ति आपके लिए निर्मित तो नहीं कर रहा है। कई बार कंप्लेन करना भी नौकरी पेशा जीवन में कॉन्स्पिरेसी को क्रिएट करने के बराबर होता है, उसे संभलने की ज़रूरत रहेगी। यहाँ आपसे निवेदन कि आप यदि गणनाओं से संबंधित कामकाज के साथ में जुड़े हुए हैं, दो से तीन बार रीचेक करने की ओर जाना अपने कामकाज को, वो आपके लिए बेहद ज़रूरी रहेगा। संतान पक्ष के साथ छोटी छोटी बातों में वाद और विवाद से आपको बचना चाहिए। वहीं तुला राशि, प्रथमतया शेयर मार्केट संबंधी कार्य में आज भी आपके लिए बृहस्पतिवार के इस दिवस विशेष में सकारात्मकता कही जा सकती है। यही वो समय जो क्षमताओं के साथ में आपको वृद्धि देने वाला रहेगा। यहीं से आप अपने लिए प्रबंधन संबंधी कामकाज के अंदर बेहतरी को देखने वाले हो सकते हैं। ये निवेदन प्रमुख तौर पर हम आपसे यहाँ पर करना चाह रहे हैं कि इसी समय विशेष के साथ में चलते हुए आप स्वयं को भूमि संबंधित कार्यों में भी आगे बढ़ाने वाले हो सकते हैं। यहाँ अनुशासित रहने के जो सुखद परिणाम हैं दोपहर और संध्या समय अंतराल में आपके साथ में जुड़ सकते हैं। कार्यों की जो प्राथमिकता होती है उसको अपने साथ आप लेकर चलिएगा। वाहन संबंधी कामकाज में भी मुनाफे की स्थितियां आज आपका इंतजार कर रही हैं और वहीं पर जितना अधिक समय आप अपने कार्य क्षेत्र में बिताने वाले रहेंगे उतनी ही बेहतरी आप स्वयं के साथ में जोड़ते चले जाएंगे। वहीं वृश्चिक राशि, नौकरी पेशा जीवन में भागदौड़ किंतु परिणामों में उन्नति जुड़ी हुई है। मंगल प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि आप यहाँ अपनी क्षमताओं के साथ में पूर्णतया जुड़कर चलते चले जाइएगा। ये ही वो समय अंतराल जहाँ आप मानसिक दृढ़ता के साथ में जुड़ाव रखने वाले रहेंगे। पिता के साथ कामकाज के अंदर पॉजिटिव अप्रोच और एक फ्लो आपके लिए एस्टेब्लिश होता चला जा रहा है। व्यापारिक जीवन के अंदर जो आप आत्मविश्वास के साथ में चलना चाहते हैं उस लिहाजा भी ये समय आपको सहयोग देता चला जा रहा है। इसमें भी कोई दिक्कत और दुविधा के सिरे अंकित नहीं है। वृश्चिक राशि के जातकों से ये भी निवेदन है कि शारीरिक स्तर के ऊपर मस्क्यूलर पेन से संबंधित जो भी प्रॉब्लम्स होती है उससे आप सावधान रहने का प्रयास जरूर कीजिएगा। रेगुलर बेसिस के एक्सरसाइज को आप बिल्कुल भी ड्रॉप करने वाले नहीं रहें। वहीं धनुराशि, भाग्य का सहयोग बेहतर तरीके से आपको प्राप्त और साथ ही साथ में यहाँ पर आपके लिए यात्राओं से संबंधित कामकाज में निर्बाध गति सम्मुख निकल कर आने वाली हो सकती है। ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन आपके साथ में है। आप व्यापारिक जीवन में किसी भी नएपन के साथ में स्वयं को स्थापित करना चाहते हैं, उस लिहाजा भी इस समय की तीव्रता आपके साथ में है। ये ही वो समय अंतराल है जहां आप स्वयं को मित्रों के साथ किसी भी कामकाज में नए सिरे के साथ में जोड़ने वाले हो सकते हैं। धनुराशि के जातकों को चाहिए कि फ्लेक्सिबिलिटी के साथ में आप यहाँ पर विजुअलाइज करने के अप्रोच को भी अपनाकर चलिएगा। प्रोएक्टिव रहना यहाँ बड़े फायदे के स्तर आपको देने वाला हो सकता है। छोटे छोटे जो घर के कार्य होते हैं उनके साथ में जुड़ना और ऐसा समय निकालकर मन को संतुष्टि देना, ये भी एक तरह से आपके लिए अवश्यंभावी स्थितियां हैं जो लगातार निर्माण की ओर चलने वाली हो सकती है। वहीं धनुराशि के जातकों के लिए यहाँ जो गृहस्थ पक्ष का एक तरह से दृढ़तापूर्वक आधार है वो सहयोग देता चला जाएगा। कोई भी रुपए पैसे से संबंधित निर्णय आपको लेना है, उस लिहाजा दोपहर के बाद का समय बेहतर है। मकर राशि के जातकों के लिए स्वास्थ्य में मजबूती में कमी है, इसी वजह से प्रॉपर बेस के मेडिकेशन के साथ में चलें। व्यापारिक जीवन में जुड़े हुए महानुभावों को और रुपए पैसे के बड़े निर्णय से भी संभलने की जरूरत रहेगी। ये ही वो समय अंतराल है जो धनागमन में आपके लिए वृद्धि करता चला जा रहा है। कोई भी दुविधा के सिरे अंकित नहीं। आत्मविश्वास निर्णायक मौकों के ऊपर धोखा दे सकता है, उससे आप संभलने का प्रयास करें। यहाँ ये निवेदन आपसे हम करना चाहेंगे कि आजीविका का कोई भी नया माध्यम अब पुनः आप विकसित करना चाहते हैं तो वहां पर भी थोड़ा सा रुक कर चलने का प्रयास करते चले जाइएगा। ये ही वो अंतराल है जहां पर भीतर के शत्रु आप पर हावी हो सकते हैं, जिसमें आलस्य और संशय की प्रमुखता है। कुंभ राशि के जातकों के लिए व्यापारिक जीवन में ये समय आत्मविश्वास से भरी हुई स्थितियों को आपके सम्मुख रखता चला जा रहा है। यहाँ आप यात्राओं से संबंधित कार्य में खुद को एक अलग गति और प्रकृति के साथ में जुड़ने वाली जो स्थितियां होती है वो दे सकते हैं। विदेश संबंधी कार्यों में या किसी अन्य शहर के साथ में जुड़े हुए कार्य के अंदर आपको एक जो अविरल गति मिलनी चाहिए, फ्लॉलेस अप्रोच जो हासिल होनी चाहिए, वो यहाँ साथ में है। शनिदेव की मूल त्रिकोण राशि के जातकों से निवेदन है कि शेयर मार्केट संबंधी निवेश की ओर यदि आप बढ़ते हैं तो लंबी दूरी की गणनाओं को भी अपने साथ आप जोड़ते चले जाइएगा। और वहीं पर ये निवेदन है आपसे कि आज के इस दिवस में आप संबंधों का सम्मान बहुत अच्छे से कीजिएगा और वहीं से आपके लिए भावी जीवन के अंदर बेहतरी निकल कर आने वाली रहेगी।
मीन राशि के जातकों के लिए सोच में रुग्णता परेशान करने वाली हो सकती है, ये एक बात है। वहीं खर्चों पर आप नियंत्रण रखने का प्रयास करें। ये ही वो समय अंतराल है जहां आप संदेह के घेरों से मुक्त होकर चलने का प्रयास कीजिएगा। यहाँ जो गृहस्थ की ओर से कोई भी सलाह आपको मिलती है, पारिवारिक जनों की ओर से कोई भी महत्वपूर्ण संदेश आपको प्राप्त होता है, उसको हल्के में लेने से बचिएगा और आप अपने कार्य में उसी बूते सजगता को लेकर आने वाले हो सकते हैं। प्राथमिक स्तर पर उसी बात पर आप गौर करने का प्रयास करें। और वहीं मीन राशि के जातकों के लिए रचनात्मक क्षेत्र में भी वृद्धि के संकेत सम्मुख निकल कर आने वाले हो सकते हैं। भूमि संबंधित कार्यों के अंदर जिस भी व्यक्ति विशेष के साथ में आप जुड़ाव स्थापित करना चाहते हैं, एक बार पुनः गणनाओं को स्पष्ट करके आप चलने वाले जरूर रहें, ये एक निवेदन। और वहीं पर आप एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज में अपनी ताकत को अलग तरीके से पहचानने वाले रहेंगे और उसी से आगे आने वाले समय में बड़े और अच्छे परिणाम सम्मुख निकल कर आ सकते हैं। तो ये था 20 जनवरी 2022 का dainik rashifal। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।